Hello dear students, welcome back my channel Physics SPC. The potential energy of a system is represented in the first figure. ये potential energy और डिस्प्लेसमेंट पोजीशन का ग्राफ दे रखा है। डिस्प्लेसमेंट कह दो या पोजीशन कह दो। The force acting on a system will be represented by, और ये चार फोर्स कौन से इसमें से रिप्रेजेंटेड होगा अगर ग्राफ ये वाला गिवन है, ये क्वेश्चन में गिवन है और ये इनमें से कौन सा रिप्रेजेंट करेगा ये पूछ रहा है। तो देखो कैसे करें इस क्वेश्चन को। सॉल्यूशन, सबसे पहले आपको potential energy और फोर्स में रिलेशन पता होना चाहिए। तो जो फोर्स होता है F बराबर माइनस के D U over D X, क्योंकि यहाँ पर एक्स डायरेक्शन में ही पोजीशन दे रखी है, इसीलिए F is equal to D U over D X ले सकते हैं, ठीक है। और ये फोर्स जो होगा अलोंग एक्स एक्सिस हो जाएगा, एफ एक्स हो जाएगा ये, क्योंकि यहाँ पे हम डी एक्स लिख रहे हैं, ठीक। तो ये आपका होता है। अब क्वेश्चन में हमें जो दे रखा है ग्राफ वो ये दे रखा है, ये एक्स है और ये potential energy है अलोंग एक्स एक्सिस, और ये इस तरह से उसने हमें ग्राफ दे रखा है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये d u over d x क्या है। तो F x is equal to हम ले सकते हैं माइनस का, ये स्लोप है of potential energy x curve, that means F x बराबर माइनस का टेन थीटा ऐसे, और इज इक्वल टू माइनस का d u over d x. Here tan theta बराबर d u over d x, और यहाँ d u over d x जो है, ये टेन थीटा जो है ये स्लोप है, स्लोप ऑफ यू एक्स का। अब देखो इस वाले केस में यहां से यहां तक कौन से रीजन में, आ, ओ से पी तक, तो ओ से पी तक वाले रीजन में आपका जो थीटा है दैट मीन स्लोप है वो कांस्टेंट है और एक्यूट एंगल भी है। थीटा आपका एक्यूट एंगल है और दूसरा कांस्टेंट भी है, इसीलिए टेन थीटा बराबर d u over d x. अब थीटा अगर एक्यूट एंगल है और कांस्टेंट है तो d u over d x positive होगा और कांस्टेंट होगा। बट एफ बराबर माइनस के d u over d x है। अगर d u over d x positive भी है और कांस्टेंट भी है तो ये पॉजिटिव रखेंगे और ये नेगेटिव, तो एफ कैसा आएगा, नेगेटिव और कांस्टेंट इस वाले रीजन में। एक अगर नेक्स्ट रीजन में चले, अगर हम नेक्स्ट रीजन में चले, पी क्यू रीजन में चले जाए, ये देखो क्यू वाला पॉइंट मान लें इस वाले पॉइंट को, तो पी से क्यू वाले रीजन में अगर हम देखें तो इसमें स्लोप जो गया है, थीटा जो हो गया है वो जीरो हो गया है। अगर आप देखो कि स्लोप इस वाले पॉइंट पर जीरो है, तो that is जो tan theta d u over d x है इसकी वैल्यू जीरो आएगी। इसीलिए जो एफ आएगा वो आपका डी यू ओवर माइनस के d u over d x होगा, और ये जीरो है तो इसलिए ये जीरो होगा, तो एफ भी जीरो हो जाएगा। तो इसीलिए इसका ग्राफ जो बनाए, अगर हम फोर्स का ग्राफ बनाएँ कि ये पोजीशन एक्स और ये जो फोर्स है ऐसे, तो देखो ओ पी रीजन में आपका एफ नेगेटिव है और कांस्टेंट है, नेगेटिव भी और कांस्टेंट भी है, तो एफ नेगेटिव और कांस्टेंट, यहाँ पे एफ नेगेटिव भी है और कांस्टेंट भी है, ये ए है। ये तो ओपी रीजन में बना दिया। और अगर मैं पी क्यू रीजन में चलूं तो पी क्यू रीजन में एफ कितना है, जीरो है, तो एफ जीरो है, इसीलिए इस वाले रीजन में जीरो आएगा। इसीलिए इसका ग्राफ ये बनना चाहिए। इसीलिए मैं इसका ग्राफ बनाऊँ तो मैं लिखूं C choice is correct, C is correct choice, क्योंकि इसमें एफ कांस्टेंट भी है और नेगेटिव भी है और फिर उसके बाद जीरो है। ठीक, पढ़ते रहिए और खुश रहिए। Thank you.